Hi, I am Kusum and I welcome you back in my YouTube channel. आज हम नाइन्थ क्लास की बुक बी हाइव से चैप्टर नंबर एट पढ़ेंगे, जिसका टाइटल है reach for the top. Okay, reach for the top मतलब ऊंचाई पे पहुंचना। इस चैप्टर में दो पार्ट हैं, दो पर्सनालिटीज़ के बारे में बताया गया है। फर्स्ट एक इंडियन पर्सनालिटी है जो कि है Santosh yadav. Santosh yadav के बारे में मैं आपको बताना चाहती हूँ कि ये न केवल इंडिया की बल्कि पूरी दुनिया की एकमात्र ऐसी महिला है जिन्होंने माउंट एवरेस्ट पे दो बार चढ़ाई की है। चढ़ाई की है मतलब she scaled Mount Everest for two times. Scaled का मतलब होता है क्लाइम्ड। ये इनका लाइफ अकाउंट है, स्टोरी नहीं कह सकते, ये इनके लाइफ के बारे में है, इनके स्ट्रगल्स या अचीवमेंट में जो भी इन्होंने रास्ता तय किया था उसके बारे में, ठीक है। तो ये एक बहुत ही इंस्पिरेशनल और एक बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशनल अकाउंट है। ओके, उससे पहले एक रिक्वेस्ट है, if you are new in the channel please hit subscribe and like button. Okay, let's go into the chapter. Before you read, इसमें आपको कहा गया है कि आप किसी तीन से पांच ऐसी पर्सनालिटी के बारे में सोचिए जिनकी अचीवमेंट से आप बहुत ही ज़्यादा इंस्पायर्ड हैं या आप उनको एडमायर करते हैं। अब वो चाहे किसी भी फील्ड से हो सकते हैं, चाहे वो स्पोर्ट्स पर्सन हो सकते हैं, चाहे वो मेडिसिन से रिलेटेड यानी डॉक्टर या कोई भी हो सकते हैं, चाहे वो सिंगर हो, डांसर हो, एक्टर हो, एक्ट्रेसेस हो या मीडिया पर्सनालिटी हो, उनके बारे में सोचिए और फिर देखिए कि इन सब में क्या सिमिलैरिटीज़ हैं। The only woman in the world who has scaled, scaled का मतलब होता है climbed, Mount Everest twice was born in a society where the birth of a son was regarded as a blessing and a daughter, though not considered a curse, but was not generally welcome. Santosh Yadav हैं वो ऐसे सोसाइटी से बिलोंग करती थी या मतलब ऐसे सोसाइटी में उनका जन्म हुआ था जहाँ पे लड़कों के बर्थ को तो एक ब्लेसिंग माना जाता था, लड़कियों के बर्थ को कर्स नहीं माना जाता था, मतलब अभिशाप नहीं माना जाता था, बट वहाँ पे उनको वेलकम भी नहीं किया जाता था, मतलब अच्छा भी नहीं माना जाता था। तो जब उनकी मदर संतोष को एक्सपेक्ट कर रही थी तो उनके घर में गुरुजी आए, ठीक है, साधु महात्मा जो होते हैं, होली मैन जिसे कहते हैं, और उन्होंने उसकी मदर को ब्लेसिंग दी। वो सोच रहे थे कि ये कोई सन चाहती हैं, सन के लिए या बेटे के लिए ब्लेसिंग चाहती हैं।
But to everyone's surprise the unborn child's grandmother, ठीक है, अनबॉर्न मतलब संतोष की जो दादी जी थी, who was standing close by, told him that they did not want a son. तो संतोष की दादी जी ने कहा उस साधु महात्मा को कि उन्हें बेटा नहीं चाहिए। The holy man was also surprised. तो उन साधु महात्मा को भी बहुत आश्चर्य हुआ ये जान के। He gave the requested blessing, और उन्होंने कहा कि उन्हें एक बेटी होने का आशीर्वाद चाहिए, तो साधु जी ने वैसे ही कर दिया। And as destiny would have it, the blessing seemed to work. Blessing seemed to work मतलब कि साधु महात्मा ने जो उन्हें आशीर्वाद दिया था वैसे ही उनके घर में हुआ। उनके घर में एक लड़की का जन्म हुआ जो कि सिक्स्थ चाइल्ड थी उनके घर में। इसका मतलब उससे पहले जो उसके पांच और बड़े केवल भाई थे, ठीक है, फाइव सन थे। उसके बाद जो सिक्स्थ थी वो एक डॉटर थी, उन पांच भाइयों की बहन। She was born in the small village of Joniawas of Rewari district in Haryana. Haryana में एक रिवारी डिस्ट्रिक्ट है, रिवाड़ी जिसे कहते हैं, वहाँ के जोनियासा गांव में उसका जन्म हुआ था संतोष का। The girl was given the name Santosh, which means content, contentment. Contentment का मतलब होता है संतोष। संतोष का मतलब बस, अब और नहीं चाहिए, तृप्ति हो गई। But Santosh was not always content with her place in a traditional way of life. तो वो एक गांव में रहते थे, वो भी हरियाणा के, तो वहाँ बड़े मतलब लड़कियों के लिए पाबंदियाँ हैं, उसको उन बंदिशों में रहना पसंद नहीं था। वो अपनी लाइफ से सेटिस्फाइड नहीं थी। कंटेंट का मतलब she was not peace with her life. She began living life on her own terms from the start. मतलब बचपन से ही वो अपनी जिंदगी को अपनी शर्तों पे जीती थी। Where other girls wore traditional Indian dresses, Santosh preferred shorts. तो उसके गांव की सारी लड़कियां ट्रेडिशनल मतलब जो सलवार कुर्ता होता है वो पहनती थी, लेकिन संतोष जो थी शॉर्ट्स, शॉर्ट्स का मतलब होता है निक्कर, ठीक है। Looking back, she says now, from the very beginning, I was quite determined that if I choose a correct and a rational path, the others around me had to change, not to, not me. तो ये मतलब उनका अभी इंटरव्यू हो रहा है या उनसे कोई कुछ पूछ रहा है सवाल, तो उसका जवाब देते हुए वो पीछे मुड़ के कहती हैं कि फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग, मतलब जब वो बहुत छोटी थी तब से ही वो बहुत पक्के इरादे वाली थी। क्वाइट डिटर्मिन्ड मीन्स बहुत ही पक्के इरादे वाली थी कि अगर मैं सही रास्ते पे हूँ या मेरे डिसीजन सही हैं तो मैं नहीं बदलती थी या मैं नहीं बदलूंगी, बल्कि मेरे अराउंड आसपास के जो लोग हैं, अब वो चाहे रिश्तेदार हुए, घर के लोग हुए, उनको अपने डिसीजंस बदलने पड़ते थे। Santosh parents were affluent land land owners. Affluent का मतलब बहुत ही ज़्यादा वेल ऑफ, जिसे कहते हैं कि जिनके पास पैसे की कमी नहीं थी। लैंड ओनर्स थे, मतलब काफ़ी ज़्यादा उनके पास ज़मीनें थी। Who could afford to send their children to the best schools, even to the country's capital. Capital का मतलब यहाँ पे न्यू दिल्ली, ठीक है, which was quite close by. अब हरियाणा से दिल्ली बहुत पास है। But in line with the prevailing customs in the family, Santosh had to make do with the local village school. So she decided to fight the system in her own quiet way when the right moment arrived. ठीक है, तो क्या हुआ, उनके मम्मी पापा के पास बहुत ज़मीन जायदाद थी जिससे वो अपने सारे बच्चों को अच्छे स्कूलों में भेज सकते थे, बल्कि दिल्ली के अच्छे स्कूलों में भी भेज सकते थे जो कि दिल्ली भारत की राजधानी है, और वहाँ से वो बहुत अच्छी अच्छी शिक्षाएँ प्राप्त कर सकते थे। लेकिन क्योंकि संतोष एक लड़की थी तो उसे गांव के जो ट्रेडिशन और कस्टम थे उसके अनुरूप बिहेव करना चाहिए था, ठीक है। लेकिन संतोष को ये सब पसंद नहीं आया, वो इन सब चीज़ों में चुप रहने वालों में से नहीं थी। लेकिन वो एक राइट मोमेंट, मतलब समय का इंतज़ार कर रही थी कि कब समय आएगा और वो अपनी बात को रखेगी या अपनी बात मनवाएगी। And the right moment came when she turned 16, और जब वो 16 साल की हुई तो उनका वो जो सही समय था वो आया। At 16, most of the girl in her village used to get married. Santosh was also under pressure from her parents to do the same. ठीक है, तो वहाँ पे अमूमन 16 साल की लड़कियों का शादी हो जाता था। तो जब वो 16 साल की हुई तो उनके पेरेंट्स का भी उन पे प्रेशर आने लग गया शादी करने के लिए। A marriage as early as that was the last thing in her mind. ठीक है, इतनी जल्दी शादी करना ये तो उनके दिमाग में सबसे आखिरी चीज़ थी, मतलब शादी करना उनका मोटिव नहीं था, शादी के बारे में तो सोच भी नहीं सकती थी। वो ऐसी चीज़ थी जब वो लाइफ में कुछ ना करती तो आखिरी चीज़ उन्होंने शादी करनी थी। She threatened her parents, उन्होंने अपने पेरेंट्स को धमकी दी that she would never marry if she did not get a proper education. तो उन्होंने अपने पेरेंट्स को क्या बोला, एकदम स्ट्रिक्ट शब्दों में बोल दिया कि अगर उन्हें अच्छी शिक्षा नहीं मिली तो वो कभी शादी नहीं करेंगी। She left home and got herself enrolled in a school in Delhi. When her parents refused to pay for her education, she politely informed them of her plans to earn money by working part-time to pay her school fees. Her parents then agreed to pay for her education. ठीक है, तो जब उसके पेरेंट्स ने कहा ठीक है तुम्हें अपनी मर्ज़ी करनी है तो करो, लेकिन हम उसके लिए तुम्हें कोई पैसे नहीं देंगे, तो उन्होंने दिल्ली जाके अपना खुद ही एडमिशन कराया कॉलेज में और वहाँ वो पढ़ने लग गई। और उनके पेरेंट्स ने तो नाराज़ होके उन्हें पैसे देने ही बंद कर दिए। तो उन्होंने लेटर लिख के अपने पेरेंट्स को बहुत आराम से अपने प्लान्स के बारे में बताया कि पढ़ना तो देखो मुझे है ही, चाहे उसके लिए आप पैसे दें या ना दें, अपनी फ़ीस मैं खुद ही अरेंज कर सकती हूँ पार्ट टाइम जॉब करके, ठीक है। तो उसके पेरेंट्स को थोड़ा एहसास हुआ, ठीक है, तो उन्होंने उसे उसकी फ़ीस देना या उसको पैसे देना मंजूर किया पढ़ाई के लिए। Wishing always to study a bit more, ठीक है, वो उनकी इच्छा क्या थी, हमेशा थोड़ा और थोड़ा और पढ़ना। जैसे कॉलेज में गई, जैसे बीए हो गया, तो बीए होने के बाद पेरेंट्स ने कहा चलो अब शादी कर लो, नहीं अभी थोड़ा और पढ़ना है। And with her father slowly getting used to her urge for more education, Santosh passed the high school examination and went to Jaipur. ठीक है, अब उन्होंने हाई स्कूल पास कर ली और अब वो जयपुर चली गई। She joined Maharani College and got a room in Kasturba hostel. ठीक है, अब वो हॉस्टल में चली गई, महारानी कॉलेज में चली गई, वहाँ पे उन्होंने एक हॉस्टल में कमरा भी ले लिया। संतोष रिमेंबर, उन्हें क्या याद आता है अपने मतलब पुराने दिनों के बारे में, जब वो हॉस्टल में पढ़ती थी, कॉलेज में पढ़ती थी। कस्तूरबा हॉस्टल फेस्ड, कस्तूरबा हॉस्टल था, कस्तूरबा बाई जो हॉस्टल था जोधपुर में, वो क्या है, अरावली पहाड़ियों की तरफ उसका मुंह था, मतलब उसका दरवाज़ा था हॉस्टल के कमरे का। I used to watch villagers from my room going up the hill and suddenly vanishing. Vanishing का मतलब गायब हो जाना। आफ्टर अ वाइल, तो वो अपने कमरे में जब रहती थी तो वो हर टाइम क्या देखती थी कि गांव के लोग उस पहाड़ी पे चढ़ रहे हैं और फिर अचानक से थोड़ी देर के बाद वो गायब हो जा रहे हैं। One day I decided to check it out myself. I found nobody except a few mountaineers. ठीक है, तो वो एक बार उन्होंने कहा चलो मैं देखती हूँ कि यहाँ हो क्या रहा है। तो वो अपने आप उस पहाड़ी पे चढ़ती हैं तो उन्हें वहाँ कोई नहीं दिखाई देता एक्सेप्ट मतलब अलावा किनके, कुछ माउंटेनर्स। माउंटेनियर्स का क्या होते हैं, जो पर्वतारोही तो होते हैं, पर्वत पे चढ़ने वाले, तो उनके अलावा उन्हें वहाँ कोई नहीं दिखा। I asked if I could join them, और इन्होंने उनसे रिक्वेस्ट की कि क्या मैं आपके साथ ज्वाइन कर सकती हूँ। To my pleasure, to my pleasant surprise they answered in the affirmative. Affirmative means positive reply था उनका। And motivated me to take to climbing. On उन्होंने मुझे मोटिवेट किया और मुझे कहा कि तुम भी एक क्लाइंबर बन सकती हो।
Then there was no looking back for this determined young girl. और इस लड़की ने अब पक्का इरादा कर लिया था और उसके बाद कभी पीछे मुड़ के नहीं देखा। She saved money and enrolled in a course at at Uttarkashi Nehru Institute of Mountaineering. ठीक है, तो उत्तरकाशी में एक mount Nehru Institute of Mountaineering है, उन्होंने उसको ज्वाइन किया। My college semester in Jaipur was to end in April, but it ended on the 19th of May. अप्रैल में ख़त्म होनी थी उनकी कॉलेज की पढ़ाई जयपुर में, लेकिन वो एक्सटेंड होते होते मई में चली गई। And I was suppose to be in in Uttarkashi on twentieth first. ठीक है, मई ट्वेंटी फर्स्ट को उनको उत्तरकाशी में अपनी रिपोर्टिंग देनी थी। तो वो क्या है, छुट्टियों के बाद, कॉलेज ख़त्म होने के बाद अपने घर न जाके सीधे उत्तरकाशी चली गई। So I did not go back home, instead I headed straight for the training. I had to write a letter of apology to my father. तो उन्होंने एक माफ़ीनामा, माफ़ी पत्र अपने पिताजी को लिखा, without whose permission I had got myself enrolled in Uttarkashi. ठीक है, उन्होंने अपने पिताजी को एक चिट्ठी लिखी और जिसमें उन्होंने माफ़ी भी मांगी कि मैं आपसे बिना परमिशन लिए यहाँ पे आ चुकी हूँ और मैंने यहाँ पे एडमिशन ले लिया उत्तरकाशी में। Thereafter Santosh went on a expedition every year. और उसके बाद तो हर साल Santosh yadav एक्सपीडिशन का मतलब ऐसे ही वहाँ माउंटेनियरिंग करने के लिए जाती रही। ठीक है। Her climbing skill matured rapidly. Also, she developed a remarkable resistance to cold and the altitude. और इसी तरह उनकी ये जो क्लाइंबिंग की या माउंटेनरिंग की स्किल है वो बहुत तेज़ी से मैच्योर का मतलब बहुत एक्सपर्ट होती गई वो इसमें। और उनका जो कोल्ड को और कोल्ड मतलब ठंडी को और ऊंचाई को रेसिस्टेंट करने की पावर भी बढ़ती गई, मतलब वो ठंड को भी बर्दाश्त कर सकती थी और ऊंचाई को भी बर्दाश्त कर सकती थी। Equipped with an iron will, iron will का मतलब लोहे जैसी हिम्मत, physical endurance and an amazing mental toughness. तो माउंटेनियरिंग के लिए ये चीज़ें बहुत ज़रूरी है, आपका मेंटली टफ रहना बहुत ज़रूरी है, फिजिकल फिटनेस तो इसमें सबसे ही ज़्यादा ज़रूरी है, जो आयरन लाइक होनी चाहिए, मजबूत इरादों वाली जिसे कहते हैं, और एक बहुत ही ज़्यादा आपकी मेंटल फिटनेस चाहिए। She proved herself repeatedly, और एक बार नहीं कई बार उन्होंने अपने आप को प्रूव किया कि उन्होंने एक अच्छा फील्ड चुना है और वो इस सब में खरी उतरी हैं। The culmination of her hard work, culmination means the fruit of her hard work and Sincerity came in 1992, just 4 years after she had shyly asked the Aravalli mountaineers if she could join them. और आपको याद है जब वो कॉलेज में पढ़ती थी, उन्होंने अपने कुछ माउंटेनियर्स, माउंटेनियर्स को वहाँ पे पूछा था कि क्या उन्हें वो ज्वाइन कर सकती है अरावली की पहाड़ियों में चढ़ने के लिए। और जस्ट उसके 4 साल बाद यानी 1992 में ही उन्होंने अपने सिंसियरिटी और हार्ड वर्क से एक कारनामा कर दिखाया। At barely twenty-two of 22 years of age, मतलब अपनी केवल 22 साल की उम्र में ही Santosh yadav स्केल्ड, स्केल्ड का मतलब climbed Mount Everest, became <coughs> becoming the youngest woman in the world to achieve the feat. ठीक है, तो उन्होंने ये अचीवमेंट केवल 22 साल की उम्र में ही पा लिया। If her climbing skills, physical fitness and mental strength impressed her seniors, ठीक है, और उनकी इन सब, अ, चीज़ों ने physical toughness, mental toughness and ये अमेजिंग स्किल से अपने सीनियर्स का दिल जीत लिया। Her concern for others and desire to work together with them found her a special place in the heart of fellow climbers. और जो वो फेलो क्लाइंबर्स थे, मतलब जो उनके साथ माउंटेनियर्स थे, वो उनके साथ बहुत पॉपुलर थी। क्यों? क्योंकि उन्होंने उनके दिल में एक अच्छी सी मतलब स्पेशल प्लेस बना दी थी, क्योंकि वो एक ग्रुप में काम करना जानती थी और वो दूसरे लोगों की हेल्प भी बहुत अच्छे से करती थी। अब ये देखिए, iron will, physical endurance and mental toughness characterise Santosh Yadav. अगर आप Santosh yadav को डिस्क्राइब करना चाहते हैं तो इस तरह से कर सकते हैं कि एक आयरन विल वाली, एक फिजिकल एंड्योरेंस वाली और एक मेंटल टफनेस वाली जो है वो Santosh yadav हैं। During the 1992 Everest mission, Santosh Yadav provided special care to a climber who lay dying at the South Col. South Col. She was unfortunately unsuccessful in saving him. However, she managed to save another climber. तो जो 1992 का एवरेस्ट मिशन था, मतलब मिशन का मतलब जो क्लाइंबर इस मिशन पे गए थे कि उन्हें एवरेस्ट पे चढ़ना है, तो उस मिशन में क्या हुआ, उनके जो फेलो क्लाइंबर्स थे, एक जो कि जिनको वो ये एक स्पेशल केयर दे रही थी, उनकी मृत्यु हो गई। तो वो अनफॉर्चुनेटली उनकी ज़िंदगी बचाने में नाकामयाब रही, लेकिन उन्होंने उसी मिशन में एक अपने दूसरे अनदर फेलो क्लाइंबर की जान बचाई जिनका नाम मोहन सिंह है, who would have met with the same fate. Fate का मतलब भाग्य, Had she not shared her oxygen with him. अब आपको पता है ना, जैसे जैसे हम ऊंचाई में चढ़ते हैं, एल्टीट्यूड ऊपर ऊपर जब हम जाते हैं तो ऑक्सीजन लेवल कम होता जाता है। तो एवरेस्ट की ऊंचाई तो बहुत ज़्यादा है, वहाँ पे ऑक्सीजन सिलेंडर लेके जाना पड़ता है क्लाइंबर्स को, ठीक है। तो वैसे ही दो इनके फेलो क्लाइंबर्स थे, एक की तो ये जान बचाने में नाकामयाब हो गई, लेकिन एक दूसरे क्लाइंबर जिनका नाम मोहन सिंह है, उनके साथ इन्होंने अपना ऑक्सीजन शेयर किया और उस वजह से उनकी जान बच गई। Within 12 months, Santosh found herself a member of an Indo-Nepalese Indo-Nepalese women's expedition that invited her to join them. ठीक है, और उसके 12 महीने बाद ही एक दूसरा ग्रुप था इंडो नेपालीज वुमेन एक्सपीडिशन का, उन्होंने संतोष को इनवाइट किया उनके साथ ज्वाइन करने के लिए। She then scaled the Everest a second time. तो ये उनका सेकेंड टाइम एवरेस्ट पे चढ़ना था। Thus setting a record as the only woman to have scaled the Everest twice. कि मतलब बाकी वुमेन भी हो सकती हैं जिन्होंने एवरेस्ट को एक बार चढ़ चुकी हैं, लेकिन ये अकेली महिला है जो एवरेस्ट पे दो बार चढ़ी हैं। And securing for herself the India a unique place in the annals of mountaineering. मतलब इन्होंने इंडिया का नाम दर्ज करा दिया है रिकॉर्ड में। In recognition of her achievements, the Indian government bestowed upon her one of the nation's top honor, the Padma Shri. और इनकी अचीवमेंट के लिए भारत सरकार ने इनको ऑनर किया है भारत के सबसे बड़े ऑनर से, जो कि है पद्मश्री। Describing her feelings when she was literally on the top of the world, Santosh has said, It took some time for the normality of the moment to sink in. Then I unfurled the Indian tricolor and held it aloft on the roof of the world. ठीक है, अब एवरेस्ट को दुनिया की छत कहा जाता है। तो देखिए, अब वो कहते हैं कि आपको एवरेस्ट पे चढ़ के, मतलब उसके एकदम ऊंचे टॉप पे चढ़ के, दुनिया के टॉप पे चढ़ के आपको कैसा लगा? तो वो कहती हैं पहले तो मैं वहाँ, जब वहाँ टॉप पे एवरेस्ट के खड़ी थी तो मुझे कुछ टाइम तो अपने आप को एडजस्ट करने में, सोचने में, एब्जॉर्ब करने में या डाइजेस्ट करने में लगा कि yes finally I have done it. And उसके बाद थोड़ा टाइम लेने के बाद मैंने अपना तिरंगा निकाला और उसे एकदम ऊंचा करके फहराया।
The feeling is indescribable, मतलब वो जो फीलिंग थी उस टाइम ट्राइंग ट्राई कलर को लेके वहाँ पे उसको फहराना, वो मैं बयां नहीं कर सकती, वो कहती हैं उसको मतलब डिस्क्राइब नहीं किया जा सकता। The Indian flag was flying on the top of the world. It was truly a spiritual moment. मतलब वो मेरे लिए बहुत ही अविस्मरणीय, मतलब ना भुला पाने वाला मोमेंट है। I felt proud as an Indian, और मुझे एक इंडियन होने पे गर्व हो रहा था। Also a fervent environmentalist. Fervent का मतलब होता है having strong and sincere feeling. Environmentalist मतलब वो बहुत ही एनवायरनमेंट को लेके जागरूक थी कि वहाँ पे कोई कचरा ना फैलाए। Santosh yadav ने क्या किया? Collected and brought down 500 kilograms of garbage from the Himalayas. ठीक है, लोग है ना हिमालयाज में जाते हैं घूमने के लिए, अपने पास खूब सारी खाने की चीज़ें ले जाते हैं पैकेट में भर भर के, पानी की बॉटल्स ले जाते हैं और पीने के बाद उस आइटम को कंज्यूम करने के बाद वो पॉलीथीन्स, कचरा सब वहीं फेंक के आ जाते हैं, प्लास्टिक बॉटल्स फेंक के आ जाते हैं, जो कि एनवायरनमेंट के लिए एक थ्रेट है। तो ये Santosh yadav एक ट्रू एनवायरमेंटलिस्ट की तरह केवल उन्होंने एवरेस्ट पर चढ़ाई करके अचीवमेंट हासिल नहीं की, बल्कि एक ट्रू एनवायरमेंटलिस्ट की तरह वहाँ से वो सारा कचरा, 500 किलो कचरा कोई कम बात नहीं होती है, गार्बेज वो सारा हिमालय से उठा के नीचे लेके आई हैं। ठीक है, तो she was truly an inspiration. I hope you have understood the chapter. Please like, share and subscribe. Thank you so much.